तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, wanglin इधर से भाग रहा था और इसके पीछे इस समय टेंगलिंग लग चुका था और ये कहता भी कि मैं देखता हूँ तुम उस टेलीपोर्टेशन टेक्निक से कितनी बार बच के भाग सकते हो। अब आगे, हालांकि फिलहाल यहाँ पर टेंगली अपने स्वॉर्ड से एक बार फिर से अटैक करता है। अब सेटुनान न चाहते हुए भी इसे कई बार खुद को और wanglin को टेलीपोर्ट करना पड़ता है। बाकी जो टैंग फैमिली के मेंबर्स थे अब ये पीछे छूट चुके थे, बस टेंगली ही wanglin को फॉलो कर रहा था। और टेंगलिंग भी हैरान था, यार ये बंदा ये भी की कंडेंसेशन के पीक पर है और मैं फाउंडेशन स्टेज के लेट स्टेज में शायद, फिर भी ये कैसे बच जा रहा है। और इसकी वजह से टेंगली इसमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड हो चुका था, क्योंकि टेलीपोर्टेशन एक नासेंट लेवल का सोल वॉरियर ही यूज़ कर सकता है और इसलिए टेंगली को लगता है कि शायद wanglin के पास कोई ना कोई ट्रेजर हो सकता है। और वैसे भी कुछ दिन पहले जो ओल्ड मैन जीमो है उनके एल्डेस्ट डिसाइपल ने इसे इन्फॉर्म किया था, जिसका नाम चैन जोंग था, कि कुछ दिन पहले क्या हुआ था और इनका एक जूनियर डिसाइपल मारा जा चुका है। और ओल्ड मैन जीमो एक सीक्रेट टेक्निक यूज़ करते थे, उन्होंने हर एक डिसाइपल में इसे यूज़ किया था। तो जो फिफ्थ डिसाइपल था उसके साथ क्या हुआ था उन्हें हर एक चीज़ दिख चुका था। और क्योंकि चैंग जोंग ये काफ़ी दूर था तो इसने बस टेंगली को कोई सीक्रेट मैसेज भेज दिया था। इधर wanglin ये लगातार स्पिरिचुअल लिक्विड्स पीता था और अपनी स्पीड को बढ़ा लेता था। इधर wanglin वो ग्रीन लाइट यूज़ करता है जिसकी मदद से ये टेंगली को थोड़ा सा इंजर्ड कर देता है। बेसिकली जो ग्रीन लाइट था इसके ग्रीन स्वॉर्ड का था, जो कि wanglin ने कुछ समय पहले ही अभी रिफाइन किया था। टेंगली अगर इसके पास आर्मर नहीं होता तो शायद ये भी अच्छा खासा इंजर्ड हो सकता था और इसके वजह से इसका जो अर्ज था wanglin को किल करने का ये और भी बढ़ जाता। इधर तीन दिन बीत चुके थे और wanglin ये अभी भी भाग रहा था और इसके पास जो स्पिरिचुअल लिक्विड्स थे इसके गॉड में वो लगभग खत्म ही हो चले थे। और सेटुरान भी इससे कहते हैं कि मैं ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं कर पाऊंगा। अब ये लोग अभी भी ट्रैवल कर रहे थे और टेंगली इनके भी काफ़ी करीब फिर से पहुंच जाता है। अब ये फिर से अपने ग्रीन स्वॉर्ड से अटैक कर देता है और इस मौके का फायदा उठाकर इसे सामने में एक डेंस फॉरेस्ट दिखता है जिसकी तरफ ये बढ़ जाता है। अब wanglin ये हवा से उड़ना बंद कर देता है और जंगल में ये ट्रैवल करना शुरू कर देता है। टेंगली को दिखाया जाता है जो कि एंट्रांस में रुका हुआ था। इसके अंदर फिलहाल एक ही डिजायर था, वो wanglin के ट्रेजर्स। टेंगली हैरान था, यार तीन दिन तक ये इस बंदे को चेज कर रहा था और wanglin की स्पीड ये अब कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। फॉरेस्ट के सामने ये भी थोड़ा सा नर्वस फील करता है क्योंकि फॉरेस्ट में मिस्टीरियस फॉग को देखा जा सकता था और इसके ग्रैंडफादर ने मना भी किया था कि नॉर्मली यहाँ पे जाना मत। ये सोचता है कि अंदर जाऊं या नहीं, पर ये सोचता है यार उस wanglin के पास ट्रेजर्स काफ़ी अच्छे हैं। इधर wanglin को दिखाया जाता है जो कि अपने डिवाइन सेंसर्स को फिलहाल एक बार फिर से यूज कर रहा था ताकि आसपास की चीज़ों को ये फील कर पाए। पर तभी सेटुनान चिल्लाते हैं कि रुको, क्योंकि एक और ये फील करते हैं जिसको कि ब्लू लाइन वाइन्स ये कहते हैं, जो कि आराम से काफ़ी है पूरे एक कंट्री को डिस्ट्रॉय करने के लिए। अब सेटुनान इशारा करते हैं कि सामने में देखो एक नीले रंग का तुम्हें झाड़ जैसा दिख रहा होगा, इसे ब्लू लाइन वाइन कहा जाता है और ये फिलहाल अभी बेबी है, ये चीजें बेसिकली तुम्हारे ब्लड को डिवोर कर सकती है और इसे डिवोर करके ये इवॉल्व करते हैं, तो इसे टच भी मत करना, इसीलिए कोई भी टेक्निक यहाँ पे यूज भी मत करना। पर wanglin रुकता नहीं, ये अपने ऑरा को तो यूज नहीं करता है, पर इस वाइन को काट लेता है और अपने बैग में रख लेता है और हल्का सा रखने से पहले इस पर ब्लड यूज करके देखता है। और जैसे ही वाइन पर ये ब्लड डालता है, ये वाइन और भी ज्यादा ब्लू चमकने लगती है। wanglin ये इस चीज को यहीं पे छोड़ देता है, इसके पसीने छूटने लगते हैं और ये जैसे यहाँ से निकलता है टेंगलिंग यहाँ पे पहुंच जाता है। और फिलहाल इसकी नजर उन ब्लू वाइन्स पर पड़ती भी नहीं है, क्योंकि अपने डिवाइन सेंस से wanglin को फील कर रहा था। पर जैसे ही आगे बढ़ता है, वो जो वाइन्स थे उनमें थोड़े से चेंजेस होने लगते हैं। दो दिन और निकल जाते हैं, wanglin को फिर से दिखाया जाता है, जो कि ये समझ चुका था कि ये टेंगली ये मानने वाला नहीं और जंगल के और घने पार्ट में ये बढ़ जाता है। टेंगली भी इसको अभी भी फॉलो कर रहा था। टेंगली की भी हालत कोई खास अच्छी नहीं थी, इसके कपड़े फट चुके थे, आर्मर थोड़ा बहुत टूट चुका था, बाल बिखरे हुए थे, चेहरा भी अब पीला पड़ रहा था। और wanglin के लिए जो इसका हेटरेट था ये और भी ज़्यादा बढ़ते जाता है, क्योंकि इसके क्लैन में इसे एक जीनियस माना जाता था। और फिलहाल इसका ये हालत इसलिए हुआ था क्योंकि जो wanglin ने वो वाइन्स को दो दिन पहले ब्लड डाल के छोड़ा था, इस पर उसने अटैक कर दिया था और चाहे वाइन्स को कितना भी काट ले वो फिर से इस पर अटैक कर देते थे। और इस समय wanglin जो कि छिपा हुआ था, ये दो दिन पहले की बात है, इसने अपने फ्लाइंग स्वॉर्ड से टेंगली पे अटैक भी कर दिया था और उसके जो ग्रैंडफादर ने कोई ट्रेजर दिया था उसकी मदद से ये कैसे भी करके बच पाता है और इस ट्रेजर की मदद से ये वाइन्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जिसका फायदा उठाकर ये बच गया था। ये समझ गया था कि wanglin इससे कभी भी हेड ऑन फाइट नहीं कर रहा है, बल्कि एक तरह से जाल बिछा रहा है। खास करके wanglin के पास वो जो स्वॉर्ड है वो भी काफी खतरनाक है। फिलहाल टेंगली एक नदी के पास था और यहाँ का पानी ये सोचते थोड़ा पी लो क्योंकि काफी थका हुआ था। ये पानी पीने लगता है, तभी अचानक से एक ग्रीन स्वॉर्ड फिर से चमकता है जो कि इसके हेड की तरफ बढ़ रहा था। टेंगली ये तुरंत ही पीछे हटता है और अपने तलवार को इस सामने वाले ग्रीन स्वॉर्ड पर भेज देता है। ग्रीन स्वॉर्ड फिर से फाइट करता है पर इस बैटल में ये डिसएडवांटेज में था तो ये पीछे हट जाता है। और टेंगली अभी गुस्से में था कि जब भी मैं इसको पकड़ूंगा अच्छे से टॉर्चर करूंगा, इवन इसके सोल को भी मैं रिफाइन कर दूंगा। इधर wanglin ये अभी भी भाग रहा था। ग्रीन स्वॉर्ड इसके पास आता है क्योंकि ग्रीन स्वॉर्ड में जब भी कुछ स्क्रैचेज आते थे तो wanglin भी इसकी वजह से डैमेज हो जाता था। पांच दिन और निकल चुके थे और एक दोनों दोनों यानी कि टेंगली अभी भी इसको फॉलो कर रहा था और wanglin यहाँ पे कुछ तो फील करता है और सिटुनान भी कहता है कि तुम्हें भी फील हुआ क्या, यहाँ से नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में एक पावरफुल स्पिरिचुअल फ्लक्चुएशन मैं फील कर सकता हूँ, चलो देखते हैं। और wanglin अब इस तरफ बढ़ने लगता है। थोड़ी ही समय में wanglin वहां पे पहुंच जाता है। अब इसे सामने में एक हरा सा पेड़ दिखाई देता है जिसे कि शायद किसी ने उखाड़ दिया था और वहां पे एक डेड बॉडी पड़ी हुई थी। यहाँ पर इसे एक ग्रीन बीड देखने को मिलता है और इस बीड के आसपास स्पिरिचुअल एनर्जी का मानो एक भंवर सा क्रिएट हो रहा हो। सिटुनान हैरान थे और कहते हैं यार ये तो ग्रीन कोर है, और कहते हैं कि रैंक फोर की कंट्री के पास ऐसा ग्रीन कोर। wanglin पूछते ये क्या चीज होता है और ये बताते हैं इसे एक फेक कोर भी कहा जा सकता है। और ये बताते अगर ये किसी के पास बहुत ज़्यादा हो तो रैंक फाइव के कंट्री को भी वो बंदा हरा सकता है। और wanglin इस समय पूछता है कि इस बंदे के पास जो कि मरा हुआ है, इसके पास कितने ग्रीन कोर्स है। अब ये बताते हैं कि ये बंदा शायद मर चुका है, या एक तरह से एक ज़ॉम्बी है। ये एक डेमोनिक कल्टीवेटर था और इसने कोई टेक्निक यूज करके मरने से पहले खुद को ज़ॉम्बी बना लिया। अब ये जो ज़ॉम्बी था बेसिकली मरा नहीं था, ये पड़ा हुआ था। ये अपनी ऑरा को wanglin के फोरहेड की तरफ भेजता है। wanglin ये पीछे हटता है और ये जो ग्रीन लाइट थी wanglin के आसपास गोल गोल घूमने लगती है। ये जो ग्रीन लाइट थी ये wanglin से बोलती कि निकल जाओ यहाँ से, नहीं तो मारे जाओगे। पर wanglin ये जाता नहीं, ये बेसिकली यहाँ पे टेंगली का वेट करने लगता है। इधर टेंगली भी कुछ तो फील करता है और इसके चेहरे पर एक स्माइल था और ये भी इसी डायरेक्शन में बढ़ जाता है। wanglin क्योंकि भाग नहीं रहा था, टेंगली समझ जाता है कुछ तो गड़बड़ है। इधर wanglin भी अपने ग्रीन स्वॉर्ड को फिर से बाहर निकाल लेता है और इस बार wanglin एक जेड टाइप कुछ निकालता है और इस पे अपना ब्लड यूज करता है और ये जो भी टेक्निक था wanglin के स्वॉर्ड की ऑरा को और भी ज्यादा इंटेंस कर देता है। अब इसका स्वॉर्ड इस समय टेलीपोर्ट करता है और टेंगली के करीब पहुंच जाता है। टेंगली यहाँ पर कोई एक बॉल निकालता है और ये बॉल wanglin के स्वॉर्ड से आके टकराता है। wanglin जिसने कि अभी फोर गोल्डन सिंबल्स निकाले थे, ये इसको भी अपने स्वॉर्ड पे यूज कर देता है और wanglin यहाँ पर ये इस अटैक के बाद तुरंत ही सौ मीटर दूर टेलीपोर्ट कर लेता है। और जो इन दोनों के अटैक से कोलिजन हुआ था इसके वजह से शायद वो जो ज़ॉम्बी था वो टेंगली की तरफ बढ़ता है। टेंगली को लगा था कि कुछ तो गड़बड़ है, पर ऐसा कोई पावरफुल बंदा होगा इसे ये नहीं लगा था। और फिलहाल टेंगली अपने स्वॉर्ड को इस ज़ॉम्बी की तरफ भेज देता है। हालांकि टेंगली का जो ऑरा था, यानी जो इसने अभी लाइटनिंग बॉल्स यूज किए थे, ये काफी पावरफुल थे और इस ज़ॉम्बी की बॉडी को काटने लगते हैं। wanglin जो कि दूर था इस सीन को देख रहा था, इसे लगा नहीं था कि यार ये ज़ॉम्बी इतना वीक होगा। ज़ॉम्बी अब इसे लगता है कुछ तो गड़बड़ है और इसके पास वो जो ग्रीन कोर था इसे बाहर निकालता है और ये ग्रीन कोर तुरंत यहाँ पर एक्सप्लोड कर जाता है और एक वेव ऑफ एनर्जी चारों तरफ फैलने लगती है। अब इस सीन को देखकर क्योंकि टेंगली काफी करीब था तो ये फिर से एक बेल निकालता है, इसमें अपना ब्लड यूज करता है ताकि अपनी बॉडी को बचा पाए। अभी जो शॉक वेव्स थे इस बेल को टच करते हैं और काफी तेजी से बेल में क्रैक आने लगते हैं और टेंगली इस समय एक के बाद एक कई सारे ट्रेजर्स यूज करने लगता है ताकि अपने आसपास डिफेंसेस को स्ट्रॉन्ग कर सके। पर कुछ भी हो, इसके एक एक डिफेंसेस ये ग्रीन कोर तोड़ते जाता है। और क्योंकि wanglin काफी दूर था तो ज़ॉम्बी फिलहाल टेंगली को ही टारगेट कर रहा था और जो शॉक वेव इसके करीब पहुंचते ये काफी वीक थे तो ये आराम से इन्हें डिसॉल्व कर देता है। और टेंगली इस समय क्योंकि इसके डिफेंसेस टूट जाते हैं ये थोड़ा पीछे हटता है और ये समझ रहा था अगर एक और ग्रीन कोर हुआ तो ये भी डिस्ट्रॉय हो सकता है। और इसी मौके का तो wanglin वेट कर रहा था। ये तुरंत ही टेंगली की तरफ पड़ता है और पीछे से ग्रीन स्वॉर्ड से ये टेंगली पर अटैक कर देता है। हालांकि इस बार भी टेंगली का जो कि आर्मर टूट चुका था फिर भी wanglin के स्वॉर्ड अटैक को ये ब्लॉक कर देता है। पर फिर से wanglin इस पर अपने ब्लडी ऑरा को यूज करता है और इसका स्वॉर्ड फिर से टेंगली की तरफ बढ़ता है। टेंगली फिर से कुछ जेट टोकन्स यूज करता है और डिफेंसिव बैरियर्स बनाने लगता है। और इस माहौल को देखकर सिटूनान भी चिल्लाता है कि क्या तुम पागल हो, और सिटूनान इस समय टेलीपोर्ट करने को सोचते हैं पर wanglin फिलहाल सिटूनान को रोकता है कि अभी रुकिए।
wanglin फिलहाल ये टेंगली के काफी करीब बढ़ता है। टेंगली भी पैनिक कर जाता है कि यार ये बंदा सोच क्या रहा है, क्योंकि जो टेंगली का स्वॉर्ड था ये wanglin के सर के लगभग आधा मीटर के करीब होगा। और wanglin ये अपनी तलवार को यूज करता है और टेंगली की बॉडी के आर पार इसे निकाल देता है। और इसी समय सेटुनान टेलीपोर्टेशन टेक्निक यूज कर देते हैं, क्योंकि जैसे ही टेंगली की तलवार wanglin को छूने वाली थी या टेलीपोर्टेशन टेक्निक यूज कर देते हैं तो wanglin वहां से गायब होकर बच जाता है। सिटुनान समझ चुके थे कि wanglin क्या ट्राई कर रहा था और इस समय वो जो डिफ-, हेवन डिफाइंग बीड था wanglin के पास वो चमकता है और अचानक से टेंगलिंग की बॉडी फ्रीज हो जाती है और इतना फास्ट होता है कि ज़ॉम्बी को भी टाइम नहीं मिलता है, उसे भी नहीं समझ में आता ये हुआ क्या। और इसमें ज़ॉम्बी भी wanglin की तरफ एकदम डर के मारे देखने लगता है कि यार ये बंदा क्या कर रहा है। ज़ॉम्बी ये पहले आगे बढ़ने को सोचता है पर wanglin इसको तलवार दिखाता है और इस दौरान ये टेलीपोर्ट होकर 300 मीटर दूर पीछे हट जाता है। और ज़ॉम्बी फिलहाल ये जो टेंगली का स्वॉर्ड था इसे ले लेता है, ये भी काफी सेटिस्फाइड था। इधर wanglin ये गॉड के पानी को फिर से पीने लगा। फिलहाल सिटुनान फिर से चिल्लाता, क्या तुम पागल हो, थोड़ा सा भी लेट होता तो तुम्हारा सर गायब गायब था, मतलब तुम भी मारे जाते। पर wanglin का ये मानना था कि वही अपॉर्चुनिटी था, नहीं तो टेंगलिंग अगर रिक-, रिकवर कर जाता तो शायद इन्हें मौका भी नहीं मिलता। सिटुनान को भी लगता है यार ये wanglin ये अलग है और ये कहता भी है कि तुम अब क्वालिफाइड हो एक कल्टीवेटर बनने के लिए और कल्टीवेटर वर्ल्ड में शायद तुम अब सर्वाइव भी कर सकते हो। बल्कि इसके अंदर वो एरोगेंस नहीं था, अब एक रेस्पेक्ट था wanglin के लिए, क्योंकि अगर ऐसा सिचुएशन इसके सामने आता तो ये हट जाता था, ये वहां पे अटैक नहीं करता था। फिलहाल wanglin पूछता है क्या हम इसके कल्टीवेशन को चुरा सकते हैं, क्या ये सही होगा? सिटुनान कहता है कोई दिक्कत नहीं, हालांकि ये बंदा फाउंडेशन के लेट फेज में है तो तुम्हारा कल्टीवेशन काफी तेजी से बढ़ेगा और तुम्हारा टैलेंट भी बढ़ जाएगा। फिलहाल यहाँ पर एक पेड़ में wanglin गड्ढा करता है और इसके अंदर ये एंटर कर जाता है और इसका जो ग्रीन स्वॉर्ड था बाहर में घूम रहा था कि अगर कोई भी हरकत होगा तो ये अटैक कर सकता है। फिलहाल wanglin ये जो टेंगली की बॉडी थी इसके आसपास जो आइस क्रिस्टल जमा किए थे इसे गायब कर देता है और फिलहाल ये कोई मिस्ट एनर्जी टेंगली की बॉडी में भेजता है और अपने हाथों से कोई एक स्ट्रेंज सिंबल ब्लड को यूज करके बनाता है और टेंगली की बॉडी का जो ब्लड था वो बाहर में ऐसा इकट्ठा होने लगता है और पलक झपकते ऐसे ये कंडेंस करने लगता है, यानी कि जो ब्लडी बॉल था ब्लड का ये काफी छोटा हो जाता है। फिलहाल टेंगली इसकी बॉडी एकदम काफी तेजी से कांपने लगती है, ये आंखें तो खोलता है पर इसकी आंखों में कोई वो चमक नहीं था। और टेंगली के बॉडी में जो इसके बोन्स थे इसको भी ऐसा चूरमा बना लेता है, यानी ब्लड, मीट और बोन बॉल्स ये सभी को यूज कर, क्योंकि इसे सेटोनान ने बताया था अगर तुम्हें किसी का कल्टीवेशन चुराना है या यूज करना है तो ये तीनों चीजें चाहिए होंगी। और ये कोई डेमोनिक मेथड था, हालांकि काफी कारगर माना जाता है और इसमें सक्सेस रेट काफी कम होता है। और फिलहाल ये जो टेंगली का सोल था उससे कनेक्ट करता है और टेंगली समय से कहता है अगर तुम मुझे मारती तो मेरे ग्रैंडफादर जो कि नासेंट लेवल के सोल कल्टीवेटर है, वो तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। पर wanglin इसकी बात सुनता नहीं, ये एक के बाद एक टेक्निक्स यूज करते जाता है। इस दौरान ये बंदा फिर से कहता है कि मेरे ग्रैंडफादर को पता है कि मैं मुसीबत में हूँ, वो जल्दी ही आते होंगे। अब ये बंदा चिल्लाने लगता है, ग्रैंडफादर मुझे बचाइए। और ये बंदा जो था इसके बॉडी पर एक येलो लाइट चमक रही थी, पर wanglin अपने फोर्स के कारण इसका रेजिस्टेंस एकदम गायब कर देता और इस बंदे की सोल मानो एक येलो गैस में बदल गई। और इस दौरान जैसे इस सोल को ये यूज करने वाला था, एक गैस इस सोल से चमकती है कि रुक जाओ, हम इसके बारे में बात कर सकते हैं। पर सिटुनान इसे समझाते हैं कि शायद इसके ग्रैंडफादर ने अपना एक इल्यूजन छोड़ा है, टेंशन मत लो, ये तुम्हें अटैक नहीं कर सकता, इवन ये तुम्हारा लोकेशन भी नहीं जान पाएगा। हाँ लेकिन इतना तो पक्का है कि ये बंदा टेंगली से काफी प्यार करता है। फाइनली टेंगली एक तरह से मर जाता है और ये जो इल्यूजनरी अवतार था ये wanglin से कहता है कि तुमने टेंग फैमिली के बंदे को मारा है, तुम जरूर मारे जाओगे। और इधर यहाँ से शायद दस हजार मील दूर पे एक ओल्ड मैन को दिखाया जाता है जिनकी आंखें अचानक से खुल जाती और ये कहते हैं, लिएर तुम्हारे ग्रैंडफादर तुम्हें प्रॉमिस करते कि मैं तुम्हारा बदला लेके रहूंगा। और फिलहाल ये ओल्ड मैन एक ऑरा यूज करते कुछ सिंबल्स बनाने में और पूरे स्पेस को ये घेरने लगते। कोई शायद ये कर्स टेक्निक यूज कर रहे थे। इधर फिलहाल wanglin टेंगली का जो स्पिरिट रूट था इसके पूरे मेमोरीज को हटा करके इसे डिवोर कर जाता है और wanglin भी इस दौरान कुछ तो फील करता है, पर सिटोनान इसे बताते हैं ये बंदा तुम्हें लोकेट करने की कोशिश कर रहा है, हालांकि मैं इसे हटा सकता था पर मेरी फिजिकल बॉडी नहीं, फिलहाल मैं तुम्हारी ऑरा को कवर कर देता हूँ क्योंकि वो बंदा अभी भी तुमसे काफी दूर है। और एक टेक्निक ये यूज करते हैं कि तुम इस बंदे का आधा कल्टीवेशन चुरा पाओगे। अब समय के साथ धीरे धीरे wanglin इसके स्पिरिट को एब्जॉर्ब करने लगा था और फिलहाल ये जो स्पिरिचुअल रिंग टाइप ऑरा थी ये wanglin के चेस्ट में धीरे धीरे एब्जॉर्ब होने लगी थी। और क्योंकि wanglin की जो ऑरा थी ये काफी तेजी से एक्सपैंड होती तो आसपास के जो भी बीस्ट वगैरह थे इस ऑरा को ही फील करके ये दूर हटने लगते हैं। और फिलहाल ये अट्रैक्शन टेक्निक भी यूज करता है ताकि जो स्पेस में ऑरा है इससे अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब कर सके। और फिलहाल समय के साथ ये अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को ऑर्गेनाइज करने लगा था और इसकी बॉडी अब फाउंडेशन लेवल में एंटर करने लगी थी। समय बीतते जाता है और दो साल और निकल जाते हैं जहाँ पे wanglin ट्रेनिंग कर रहा था इसके ऊपर में ऐसा मिट्टी का कीड़े मकोड़ों का लेयर बन जाता है। और फाइनली wanglin इन दो सालों के बाद यहाँ से बाहर निकलता है और अब ये फाउंडेशन लेवल पे पहुंच चुका था। फिलहाल ये अपने पीठ को टच करके देखता है क्योंकि दो साल पहले सिटुनान ने अपना अच्छा खासा एनर्जी wanglin को बचाने में यूज कर दिया था और पता नहीं वो कब जागेगा ये इसे भी नहीं पता था। और जो मेथड इसे सिटुनान ने दिया था कि जब तुम फाउंडेशन लेवल पे पहुंच जाओ तो तुम्हें ये टेक्निक प्रैक्टिस करनी है, जैसे कि अंडरवर्ल्ड एक्सेशन मेथड, ये उसे भी अब सीख चुका था। हालांकि इसे मास्टर करने के लिए इसे थोड़ी यिन एनर्जी की आवश्यकता थी। अब क्योंकि इसकी बॉडी पर मिट्टी का एक लेयर जम चुका था तो फिलहाल ये एक नदी में जाकर स्नान करता है और ये सोचता है कि जैंग उसके साथ क्या हुआ होगा, क्या वो बचा भी होगा। फिलहाल ये कोई टेक्निक यूज करता है जो कि इसे सिटुनान ने सिखाया था कि इसकी मदद से तुम यिन एनर्जी को ढूंढ सकते हो और एक स्ट्रॉन्ग एनर्जी ये फील भी करता है। अब ये आगे बढ़ता उस तरफ जहां पर इसे कई सारे ऐसे पुराने समय में मानो बिल्डिंगें गिरी होंगी, पेड़ पौधे गिरे होंगे, वैसी जगह से दिखाई देती है और ऊपर में पेड़ पौधे जम चुके थे।
अब इस समय यहाँ से एक पिलर वाली लाइट निकलती है जिसकी तरफ एक बीस्ट भी बढ़ता है। बीस्ट जो कि इंजर्ड था, जैसे ही वो इस लाइट से टकराता है इसकी बॉडी हील हो जाती है। wanglin ये सब देखकर ये भी काफी हैरान होता है और आधे घंटे बाद फिर से ये पिलर चमकता है। ये रुका रहता है और ये देख रहा था, यानी ये कुछ तो है खास जगह, शायद ये नेचर से एनर्जी को एब्जॉर्ब करके इसे यूज कर पा रहा है, यानी ये जो स्पेस है ये काफी खास है। बीस्ट वगैरह को पता है, इसलिए वो यहाँ पर अपनी इंजरीज को हील करने के लिए आते हैं। जैसे एक बार फिर से पिलर से लाइट चमकता है, wanglin यहाँ पर इसे टच करता है। ये कोई स्पिरिचुअल पावर नहीं था बल्कि एक अलग ही चीज था। wanglin यहाँ पर अपनी उंगली को काटता है और वहां पे रखता है, इसकी उंगली तुरंत ही हील हो जाती है। फिलहाल ये समझ चुका था और इसके अंदर में जो टावर था उसकी तरफ ये बढ़ता है। ये टावर ही था जो शायद बहुत समय पहले यहाँ पे गिर चुका था और यहाँ पे इसे दो स्टैचूज भी दिखाई देते। दोनों ने हाथों में तलवार पकड़ के रखे थे। अब इसे एक स्टोन बीट दिखाई देता है जो शायद दो मीटर लंबा था और मे बी वो जो पिलर वाली लाइट चमक रही थी शायद इसी से। इसे लगता है यार कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पर इसे कुछ ब्लैक सब्सटेंसेस, कुछ अलग अलग चीजें दिखाई देती है। रात का समय हो रहा था, ये यहाँ से निकल जाता है। तो स्टोरी को यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।